लिजे सुनिए आचारे चतुरसें शास्त्री के लिखे उपन्याज वयम रक्षा महा का पंद्रवां भाग वाचे पुरुष माल भेत मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज में जेवी दोनों की मूर्चा भंग हुई उन्होंने देखा सूरी की चमकती हुई सुनेहरी धूप में दोनों तीर की रेती पर पड़े हैं और बहुत से दानवों ने उन्हें घेर रखा हैं रावण उठकर बैठ किया तरोनी को संभूतित करके उसने कहा हम कहा हैं संभवत आह दानवों के दिवीप में रावण ने आख उठा कर अपने चार और खड़ी भीड को देखा उसमें आबाल ब्रिध सभी थे बहुतों का रंग गोरा और मुख सुन्दर था अपने को टोली के नायक ने अपना शूल रावण के वक्ष पर रख कर कहा चलो दानविंदर की सेवा में रावण ने संगनी की उर देखा और चुक्चाप उठ खड़ा हुआ दानवों की एक टोली दोनों बंदियों को घेर कर ली चली तेड़े मेढ ही रास्ते पार करते हुए वे परवत पर चड़ने लगे बंदियों के पीछे बहुत से दानव आब आल वरिद्ध थे सभी कौतुहल से पूर्ण थे शीगरी ये दल उस छोटी सी पहाड़ी के शिकर पर चड़ गया शिकर पर एक छोटा सा मैदान था मैदान के बीचों बीच जल्देयों की विक्राल मू महिशी पुरोड़ हवस्था की थी कभी वो सुन्द्री रही होगी उसके अंग पर रत्न मनी स्वान का बाहुल था वो सुकोमल चर्म सज्जा से सज्जित थी दानव पती मकराक्ष ने भी मस्तक पर भुजा पर वक्ष पर स्वारन धारन किया था उसके एक हाथ में स्वारन दंड था दूसरे में मनी कलश वो धीरे धीरे कोई मंत्र पाठ करता आ रहा था उसके साथ एक ठिकने कद का वृद्ध पुरुश था उसकी खूब बड़ी लंबी सफेद दाड़ी थी वो कमर में व्यागर चर्म पहने था उसके हाथ में बहुत बड़ा खडग था दोनों दानवेंदर ने महीशी सहित देउता का पूजन किया फिर दोनों बंदियों को मुक्त कर इसनान करा कर उन्हें नवीन वस्तर धारन कराए हविश यान ने खाने को दिया इसके बाद दानवेंदर ने महीशी सहित हवन किया अगनी प्रदक्शना करके उसने बली का पूजन क व्रद्ध दाढ़ी वाला व्यक्ति चरक था, उसने मंत्र पाठ करते हुए कहा, वाचे पुरुशुमा लभेत, देतेंद्र ने अंजली में जल भर कर कहा, वाग देवता वै पुरुशं पूर कम आलभेत, इतना कहकर उसने अंजली का जल रावान के सिर पर छड़क दिया, द प्रतिक्षाय लब्द व्यस वस्तुना लाब प्रतिक्षन भिमान ने कुमारी मनूड हम कन्या मा लभते, इसके बाद दाढ़ी वाले पुरुश ने पुकार कर कहा, पशु लाओ, तुरंती गाय घोडा आदी साथ ग्राम पशु और हरेन आदी साथ जंगली जीव रस्यों से बांध कर लाए गए, दाढ़ी वाले पुरुश ने मंतर पाठ किया, पशुन वावरुंदे सब्त ग्राम्यह, पश्वह सब्त रन्यह, सब्त चंदांसियू भै स्यावरुद्धे, इसके बाद उसने रस्यों लेकर मंतर पाठ करते हुए, बली जीवों को बांधना पुरुश ने मंतर पाठ किया, आदत रितस्यत्वा देव हवी ही, पाश्वारभे सावित्रेन रश नामादाय यशोर्दक्ष्णा बाहवो परिव्योर्ध्व मुत्क्रिश आदद, इन मंतरों को पढ़कर दानवेंद्र ने रावन कीता था महीशी ने देखत बाला की दा अक्षनाया, प्रतिमुच्च घर्षा, मानुशा, नित्यत्तरतो, यूपस, निउनक्ती, दक्षनत एकादशिनान, ये मंतर पाठ होने पर उन्होंने वही रसी सिर की तरफ ले जाकर, पीछे से पैरों को भी बांध दिया, वध्यों का अंग जकड गया, चरक ने अन्न देते, शानते पार्शता, और एक पशू का सिर एक ही बार में धर से जुदा कर दिया, उसका मास खंड लेकर ये जमान देतेंद्रों और महेशी ने आहुती दी, इसी प्रकार मंतर पाठ करके, एक एक कर सभी पशू को मार मार कर यग करना आरभ कर दिया, इस समय बहुत से दानाओं वहाँ आज उटे थे, उनमें बहुत से उन मारे हुए पशू की खालो धेडों धेडों धेड कर, उनका मास साफ करके, बड़े बड़े भान्डों में भर कर चूलों पर चढ़ाने लगे, चरक ने मंतर पाठ किया, सुक्रताच्छ मिता रहा, कृष्ण वन्तूत म इसके बाद अब दानवेंद्र मकराक्ष विक्राल खांडा हाथ में लेकर रावन के समुख आया, उसने कहा, अरे विश्रवा मुनी के पुत्र, वानी के देवता के लिए, जलों के देवता के लिए, अलभ वस्तू उपलब्ध होने के लिए, मैं तेरी बली देता हूँ, अ लब्ध प्रतिक्ष देवता के लिए तुझे बली देती हूँ, उसने अपने खड़गी की नौक से उसे चूते हुए अक्षत उस पर फेके, इसके बाद चरक ने उन्हें पुश्प मालार पित की और सौत्रा मनी सुरा दी, बहुत से बाजे जोर से बज उठे, सुरा पी क उसका हिरदय धड़कने लगा, उसने देखा, नील जल राशी पर सुदूर शितिच के पास श्वेत श्वेत धबे दीख रहे हैं, उसने नेत्रों के संकेत से देत कुमारी को भी बता दिया, उसके होटों के इस फुरण से तथा नेत्रों के आहलास से वो समझ गई कि कुछ चाशा जनक संदेश है, थोड़ी देर में उसने देखा, बहुत से पोत अपना पाल उड़ाए धर बढ़े आ रहे हैं, दानवों का उधर ध्यान न था, वे जोर जोर से बाजे बजा और चिला रहे थे, चरक मंतर पाठ कर रहा था, नर्बली की पूरी तैयारी हो चुकी थ खडग मंतर पूत किये जा रहे थे, कुंड में बहुत सी चर्बी, तिल, मास और इंधन जल रहा था, बड़े बड़े भांडों में बली हुए पशुओं का मास पकाया जा रहा था, उधर भीड भाड में सब कुछ अवेवस्थिस सा दीख रहा था, अब चरक की आग्या से देतेंद्र खडग लेकर रावन का बद करने आगे बढ़ा, यूप से बद रावन ने अपनी आखे फैला कर फिर विस्त्रित समुद्र की ओर देखा, अंगिनत तरनिया तीवर गती से चली आ रही थी, रावन ने कहा, दानवेंद्र से मेरा एक अन्रोध है, वो धर्मानु अन्रोध का भी कल्यान होका, चरक से पूछो, चरक ने दाढ़ी पर हाथ फेर कर कहा, विश्रवा मुनी का पुत्र ठीक कहता है, वो वेद पाठ करे, रावन ने उच्चस्वर से वेद पाठ करना प्रारंभ किया, परन्तु तरनिया भी बहुत दूर थी, मकराक्ष ने कहा, बस अब और नहीं ठैर सकता, वो खटग लेकर आगे बढ़ा, रावन की दृष्टी में व्यथा व्याप गई, देत्ते वाला की दृष्टी भी उन्ही तरनियों पर थी, संकट समुपस्थित देखकर उसने कहा, मैं कुमारी हूँ, देत्ते कन्या हूँ, लब धव्य की प् खटग महीशी को दिया, महीशी खटग लेकर आगे बढ़ी, रावन कुछ प्रतिक्रिया करे, इसके प्रथमी दानव महीशी का खटग बली पर पढ़ा, देत्ते बाला का सिर कटकर नीची लटग गया, धर से रक्त की धारा उमड चली, रावन के नित्रों में अंधिकार च चड़ा दिया, चरक ने मंत्र पढ़ा, आदद रितस्त्वा देव हवे, देखते ही देखते देत्त बाला के छट पटाते शव के दानवों ने टुकडे टुकडे कर डाले, मास खंडों को एक बड़े भान में भर कर पाक करने के लिए आग पर चड़ा दिया, चरक ने मंत् रावन का सारा अंग जड़ हो गया, इस काम में बहुत समय व्यतीत हो गया, अतह रावन के भाव परिवर्तन को किसी ने नहीं देखा, अब चरक ने मंत्र पढ़ा, वाचे पुर्ष माल भेत, मक्राक्ष चरक के हाथ से पूत खड़िक लेने को आगे बढ़ा, परंत इसी सम मक्राक्ष ने देखा, अंगिनत राक्षसों ने चार ओर से वो यग स्थल घेर लिया है, और वे चार ओर से बान वर्षा करते तथा दानवों का निर्दय संगार करते बढ़े चले आ रहे हैं, ये देखते ही मक्राक्ष ने अपनी भगल में पढ़ा नर सिंगा फूका, पा कस्मात अकमपन उचल कर शक्ति लेकर मक्राक्ष के सम्मों खाया, रावण ने चिला कर कहा, उसे मेरे लिए छोड़ दू मातुल, दानवेंदर मेरा पशू है, और शण भरी में उनमुक्त होकर रावण ने अकमपन के हाथ से शक्ति लेकर मक्राक्ष के हिर्दय में हूल दी परन्तु मक्राक्ष उचल कर बगल में हट गया, इस से प्रहार पूरा ना पड़ा, अब वो एक परीग लेकर रावण पर दोड़ा, रावण ने वज्र के समान तोमरों के निरंतर आगात से मक्राक्ष को जरजर कर दिया, मक्राक्ष लहु लुहान होकर भूमी पर गिर किय इस पर अंगिनत दानवों ने शक्ती परेख शूल मुगदर लेकर रावण पर सैयुकत अक्रमन किया, ये देख सुमाली देत गदा हाथ में ले उन पर तूट पड़ा, देत पती की भीश और गदा की चोट से दानव जट पट मरने लगे, मक्राक्ष उनकी लोथों में पर अप गया, परन्तु रावण ने उसका पैर खीच कर बाहर निकाला, फिर उसे अपने सिर के चारो और घुमाया और भूमी पर दे मारा, मक्राक्ष का सिर फट गया, फिर भी वो मरा नहीं, पड़े ही पड़े उसने रावण का पैर खीच कर उसे गिरा दिया, अब दोना युद्धा परस पर गुथ गए, रावण ने मक्राक्ष के कवच नाकूनों और दातों से चीर डाला तथा दौना वीर निरस्त्र हो, मुको और लातों से एक दूसरे को मारने तथा गुथ कर लुडखने लगे, रावण ने क्रोधोन मत्त होकर इस परकार दानों को मत्हा आटा गूता जाता है, मक्राक्ष ने बल लगा कर रावण को दूर धकेल दिया, परंतु रावण ने उचल कर एक लात दानों की चाती में मारी, लात खा कर दानों रक्त वमन करने और कराहने लगा, अब रावण ने मुक के मार मार कर उसकी पसलिया तोड़ डाली, दानों क जीब बाहर निकल आई, वो हाफने लगा, उसके नाक कान और मुक से रक्त की धार बेह निकली, इसी समय रावण ने अपनी वज्जर भुजाओं में उसे सिर से उपर उठा लिया और धधकते हुए विराट हवन कुंड में फेंक दिया, दानों अंदर मक्राक्ष का ऐसा भ रनिपात किया, रावण ने हाथ का खडग हवा में उचा उठा कर कहा, वयम रक्षा महा, सब कोई सुनो, आज से ये सुंबा द्वीब और दानों के सब द्वीब समो, रक्ष संस्कृती के अधीन हुए, हम राक्ष से सिसके अधीश्वर हुए, जो कोई हम से सहमत है, उसे इशन, शिरच्छेद हो, सभी आबाल वृद्ध दानों ने भूमी पर लोटकर रक्ष पती रावण की अधीन तस्वीकार कर ली, राक्ष सोने वो सुंदर द्वीब, हर्म, सौध, स्वन, रत्न, राज्य अपने अधीन कर लिया, द्वीबों में सर्वत्र रावण की दोहा ही फिर गई, अभी आप सुन रहे थे आचार चतुर स्यन शास्त्री के लिखे उपन्यास, वयम रक्षा महा का अंद्रहवा भाग, वाचे पुरुष माल भेत, मेरी यानि समीर्गो स्वामी की आवाज में, पुरुषा. और भाग global भेत, में सकात्तों बादानस, वाजन में स्वामी के लिए झाल झाल